नमस्कार, मैं हूं अमीश देवगन और आप देख रहे हैं aar paar. आखिर क्यों विपक्ष मोदी की महाजीत पचा नहीं पा रहा है? यह एक बड़ा सवाल इसलिए क्योंकि कोई ईवीएम में गड़बड़ी का मुद्दा उठा रहा है तो कोई धन के इस्तेमाल का सवाल खड़ा कर रहा है। ऐसा तो नहीं कि किसी पार्टी को पहली बार बम पर जीत मिली है। दिल्ली में केजरीवाल से लेकर पंजाब में कांग्रेस तक कई पार्टियों को प्रचंड जनादेश मिला है। इन पर सवाल क्यों नहीं खड़े किए गए? और मुद्दा तो यह भी है, क्या कोई अपनी लीडरशिप पर क्यों नहीं सवाल उठाता, या फिर अपनी कमजोरी छुपाने के लिए जानबूझकर ये मुद्दे उठाए जा रहे हैं। आज इसी मुद्दे पर होगा निर्णायक और जोरदार aar paar, क्योंकि मोदी की जीत पचा पाना विपक्ष के लिए मुश्किल हो गया है।
इन पांच राज्यों के चुनाव को नए हिंदुस्तान की एक नई नींव के रूप में मैं देख रहा हूं।
आजादी के बाद से इस देश में कई चुनाव लड़े गए और जीते गए, लेकिन इस बार यूपी और उत्तराखंड में बीजेपी को मिली प्रचंड जीत के बाद जितने सवाल खड़े हो रहे हैं उतने पहले कभी नहीं हुए। किसी को इस जीत में ईवीएम का चमत्कार नजर आ रहा है तो कोई पैसे खर्च करने का बहाना बना रहा है।
It's a question of how much money the BJP has thrown to steal the mandate of Manipur and Goa. It, that's the question. It's not, it's not how soon you went, it's with how much money they went.
बीजेपी के सिवाय किसी दूसरी पार्टी के वोट को स्वीकार ही नहीं किया है, जिससे इस आशंका को और भी ज्यादा बल मिलता है कि वोटिंग मशीनों को अवश्य ही मैनेज किया गया है।
एक सवालिया निशान ईवीएम पर उठा है और इसी के कारण दिल्ली में बैलेट से चुनाव करने की मांग उठ रही है। कांग्रेस ने भी मांग की है, यहाँ पर सीपीआई ने भी मांग की है, सीपीएम ने भी मांग की है, जेडीयू ने भी की है।
मैं चाहता हूं अरविंद केजरीवाल जी पहले जिस ईवीएम से सड़सठ सीट लेके आए पहले उसी का बैलेट शुरू कराइए, पहले घोषित करिए, हटाते हैं उसको, पहले बैलेट बनाते हैं। हम बैलेट, हमको बैलेट और ईवीएम से फर्क नहीं पड़ता।
तो सवाल यही है कि आखिर विरोधी मोदी की जीत पचा क्यों नहीं पा रहे? इस बार चुनाव में सारे सियासी समीकरण फेल हो गए। दलित और मुस्लिम वोट बैंक पर इतराने वाले बेचैन हैं, क्योंकि यूपी के दलित बहुल 132 सीटों में बीजेपी ने 106 सीटों पर बाजी मार ली, तो वहीं मुसलमानों के प्रभाव वाली 114 सीटों में बीजेपी ने चौरासी पर जीत का परचम लहराया।
सियासत में सवाल ट्रैक रिकॉर्ड का भी होता है। तो राहुल के चुनावों में बेहद सक्रिय होने के बाद कांग्रेस ने पिछले पाँच साल में 24 चुनाव में हार का मुँह देखा है, जबकि पीएम मोदी और अमित शाह के नेतृत्व में बीजेपी ने मई 2014 के बाद 13 राज्यों में अपने या फिर गठबंधन के बूते जीत हासिल की है। सवाल यही है कि क्या राहुल गांधी अलग-अलग मुद्दों के पीछे छिपने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी जिम्मेदारियों से बच रहे हैं? और उससे भी बड़ा सवाल यह है कि आखिर विरोधी दल मोदी की जीत को क्यों नहीं पचा पा रहा? आज इसी मुद्दे पर होगा aar paar.
और aar paar में अब वक्त है उस विश्लेषण का जिसको आप सुनना चाहते हैं। मोदी की जीत ना पचा पाने का विश्लेषण सुनिए। पंद्रह राज्यों की कमान बीजेपी के हाथ में है। 2014 तक बीजेपी के हाथ में सिर्फ़ छह राज्य थे। मोदी शाह के चक्रव्यूह में लगातार फंस रहा है विपक्ष। विपक्ष के पास मोदी के चेहरे का कोई तोड़ नहीं है और खुद विपक्षी भी इस बात को अब मानने लगे हैं, खुले मंच पे मानने लगे हैं। उमर अब्दुल्ला ने यह बोला है कि मोदी की टक्कर का कोई नेता नहीं 2019 तो छोड़िए 2024 की लड़ाई लड़िए। 2019 के लिए भी विरोधियों के हौसले पस्त हो रहे हैं, जिस तरह की प्रचंड जीत मिली है नरेंद्र मोदी और अमित शाह को। अपनी कमजोरी को छुपाने का बहाना ढूंढ रहा है विपक्ष, नहीं जीत पा रहा तो कभी ईवीएम की बात करता है, कभी पैसे की बात करता है। और अब मैं सीधा रुख करता हूं अपने पैनल का। मेरे इस पैनल में अनिल बलूनी है जो कि बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं, rajiv tyagi हैं जो कि कांग्रेस के प्रवक्ता हैं, mh khan है नेता बीएसपी के, गौरव भाटिया हैं जो कि राजनीतिक विश्लेषक है, अपना व्यू पॉइंट शेयर करेंगे, शेष नारायण सिंह है, कई राजनीति के सावन देख चुके, कई चुनाव देख चुके, वरिष्ठ पत्रकार हमारे इन हाउस पैनलिस्ट हमारे साथ बने हुए हैं। और इस डिबेट की शुरुआत मैं सीधे तौर पर आपसे करता हूं शेष जी, और मेरा सवाल है आखिर क्यों नहीं पचा पा रहा विपक्ष मोदी की इस प्रचंड जीत को?
हाँ अजीब लगा जब मायावती ने चुनाव के हार के बाद जो पहली बार प्रकट हुई तो उन्होंने सीधा ईवीएम को रेंज में ले लिया।
जवाब।
डेमोक्रेसी में जीत का एक ग्लैमर होता है तो हार का ग्रेस होता है, और हार को जो ग्रेसफुली नहीं स्वीकार करता वो फिर डेमोक्रेसी के लिए मैं उसको मिसफिट मानता हूँ।
मैं उसके बाद की बात कर रहा हूं शेष जी, आम आदमी पार्टी, कांग्रेस, जेडीयू,
हम्म। तो आप नमक क्यों मल रहे हैं? आम आदमी पार्टी की सरकार हम भी बैठे बना रहे थे पंजाब में, और जब उनको नहीं मिला है तो उनकी खिसियाहट, एक्चुअली यही डेमोक्रेसी है, यही आपको डेमोक्रेटिक ट्रेडिशंस में ले जाता है कि मोदी जी जीते हैं तो
क्या आपको वो कहानी याद आती है खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे?
अब बिल्ली तो मैं नेताओं को नहीं कहूंगा, लेकिन यह है कि कुछ न कुछ नोच, कुछ न कुछ नोच जरूर रहे हैं।
कहावत की मैं बात कर रहा हूं। <laughs> ओके
और पता नहीं खान साहब बुरा मत मानिएगा, किसी का एजेंट मत कहिएगा, लेकिन सही बात है कि आप बताइए कि एक सिविलाइज्ड और बेहतरीन इंसान के रूप में हारने के बाद क्या उनको कांग्रेचुलेट नहीं करना था, और दूसरा ये कि क्या उनको अपनी हार को ग्रेसफुली बाद में, और जहां तक ईवीएम का सवाल है उस पर तो जनसंघ जो है उसके आदि नेता श्री प्रोफेसर बलराज मधोक उन्नीस सौ इकहत्तर में सवाल उठा चुके हैं कि बैलेट पेपर में कहीं मोहर मांगो, मारो, इंदिरा गांधी के निशान पे ही जाके लगता है।
जी जी जी, हार जीत होती है जी। जब जब जी जी जी
तो ये बातें होती रहती हैं, लेकिन वो जीत के तुरंत बाद जो ट्रेडिशन है, मुझे लगता है कि इंदिरा मायावती जी को एक कांग्रेचुलेटरी मैसेज जरूर देना चाहिए था।
जी, मैं सीधा रुख करता हूं अब अनिल बलूनी का। अनिल बलूनी, मेरा सीधा सवाल है, आखिर नरेंद्र मोदी की जीत क्यों नहीं बचा पा रहा पूरा पचा पा रहा पूरा विपक्ष? और राहुल गांधी क्या अपनी गलतियों को छुपाना चाहते हैं? ऐसी तमाम बातों को आगे कर कर, कर, कर मेरा सीधा सवाल आपसे 30 सेकंड में जवाब। अनिल बलूनी।
देखिए, मैं तो पहले भी कह चुका हूं कि राहुल गांधी जो पूरी समस्या है, इसको मर्ज को गलत जगह दिख रही है कांग्रेस पार्टी, मर्ज कहीं और है, इलाज कहीं और कर रही है। अभी शेष जी ने कहानी सुनाई कि कहीं भी ठप्पा मारो कांग्रेस पे लगता है। एक मेरे को और कहानी याद आ रही थी, शेष जी को भी पता होगा, शेष जी के समय की कहानी है कि जब हिंदुस्तान की हॉकी की टीम बहुत मजबूत हुआ करती थी और पूरी दुनिया की पिटाई किया करती थी, तो विपक्षी जो विरोधी देश है वो कहते थे कि ध्यानचंद की हॉकी देखिए, इसमें कहीं मैग्नेट लगा हुआ है, ये कैसे बॉल को नहीं छोड़ रही, तो कहते थे इसकी हॉकी की जांच कीजिए। उसी तरह की बात है कि ईवीएम की जांच कीजिए। तो देखिए, इस तरह के विपक्ष की बातें मुझको लगता है कि इनको जनादेश का सम्मान करना चाहिए और हिंदुस्तान की जनता को, कांग्रेस के मित्रों को और विपक्षी मित्रों को मेरा मुफ्त की सलाह है कि कम से कम अपमान मत कीजिए। जनता ने जनादेश दिया, उसको सम्मान कीजिए, उसको इस तरह बेइज्जत मत कीजिए। और अगर ऐसा करेंगे तो आगे जनता और जवाब देगी। जितनी हाल बुरी हुई है, अभी 44 पे है तो 4 पे भेजेगी। बताइए, अब आम आदमी पार्टी कह रही है कि पोस्टल बैलेट पे कीजिए। जब आप सड़सठ सीटें जीत गए थे, सबका सफाया कर दिया था, उस दिन आपको ये सब बातें याद नहीं आती है। आज अब हार गए, बुरी तरह ध्वस्त हो गए, तब ऐसी बातें याद आती है। तो मुझको लगता है कि अमीश जी, जनता के ऊपर छोड़ देना चाहिए और विपक्षी मित्रों को जितना चाहे इस तरह की उलझलूल बातें करने देनी चाहिए। जनता और इरिटेट होगी, जनता और निराश होगी और जनता इसका बदला फिर से लेगी।
मैं राजीव त्यागी आपका रुख करता हूं और बहुत सीधा सवाल आपसे मैं पूछता हूं। राहुल गांधी पिछले पांच साल में 24 चुनाव हार चुके हैं और नरेंद्र मोदी और अमित शाह 2014 के बाद 13 राज्यों में या फिर खुद अपने बूते पर या फिर अपने गठबंधन के बूते के ऊपर सरकार बना चुके हैं। क्या यह माना जाए राहुल गांधी फिलहाल मौजूदा राजनीति के अंदर सफल नहीं हो पा रहे हैं और इसीलिए बहाना चाहिए, कोई ईवीएम की बात करता है, कोई पैसे की बात करता है। असल में सच बात तो यह है कि राहुल गांधी की अपनी लीडरशिप पे कई बार सवाल खड़े हो चुके हैं। That's my straight question to you rajiv tyagi, and respond to it.
सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि जिस दिन हम यूपी में और उत्तराखंड में हारे थे चुनाव, अनिल बलूनी जी मेरे मित्र हैं, कई बार चैनल पे हम साथ रहे, हमने अपनी हार स्वीकार की, सर झुका करके स्वीकार की और अनिल जी को बधाई भी दी उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के लिए। अनिल जी ने हमें पंजाब, गोवा और मणिपुर के लिए बधाई दी कि सबसे बड़े दल के रूप में हम गोवा, मणिपुर में आए, पंजाब में हम चुनाव जीते। और मैंने तो यहां तक कहा कि अनिल बलूनी 99% फेस होंगे उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर पद के, और मैं उन्हें शुभकामना देता हूं कि अगर ये चीफ मिनिस्टर बनते हैं। अब मैं आता हूं आपकी बात पे जो आपने सवाल उठाया था। बहुत बहुत विनम्रतापूर्वक एक बात कहना चाहता हूं, भीलन हरलई गोपियां वही अर्जुन वही बाण। वही अर्जुन थे जिन्होंने महाभारत में पूरा महाभारत जीतने का काम किया। महाभारत होने के बाद वही अर्जुन जब वन में जा रहे थे तो भीलों ने पूरे अर्जुन को लूट करके, उनके रथ को लूट करके एक तरफ खड़ा कर दिया था। समय से बड़ा कोई नहीं होता है, समय सबसे बड़ा होता है। वक्त की हर शय गुलाम, वक्त का हर शय पर राज। तो निश्चित रूप से वक्त को हमेशा ध्यान रखना चाहिए।
नहीं नहीं, माफ करिए, माफ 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 करिए, मैं नहीं नहीं, माफ माफ करिए राजीव जी, ये आध्यात्मिक शो तो मैं कर नहीं रहा और आपकी बातों से मैं अपने सवाल का जवाब नहीं समझा।
यही कांग्रेस है जिसने 55 साल, मैं कंप्लीट कर लूं, माफ तो आपको हमेशा किया हुआ मैंने, आप हमारे छोटे भाई हैं, हमेशा माफ करेंगे आपको।
आप कह रहे हैं ये वक्त है, ये वक्त है, वक्त खराब है। देखिए, वक्त की अगर आपको बात करनी होगी तो फिर तो डिबेट ही नहीं है कि वक्त हमारा खराब चल रहा है, हमसे सवाल ही मत पूछिए। मैं आपसे बहुत सीधा सवाल रख रहा हूं, राहुल गांधी 24 चुनाव हार चुके हैं, राहुल गांधी के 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 नेतृत्व पर सवाल खड़े हो रहे हैं, जवाब उसका दीजिए।
तो जवाब दे तो रहा हूं, आप जवाब देने से पहले ही बीच में आ गए और माफी मांगने लगे, मैंने माफ किया आपको।
आप कभी ईवीएम पे चले जाते हैं, आप कभी पैसे पे आ जाते हैं, कभी आप वक्त पे आ रहे हैं, क्यों पीछे छुप रहे हैं मुद्दों से? बड़ी बात यह है कि कांग्रेस कांग्रेस की लीडरशिप समझ नहीं पा रही, इस देश की जनता को नरेंद्र मोदी पसंद आ रहा है।
ईवीएम पे मैंने कहां कहा? देखिए देखिए देखिए, ज्यादा अमीश जी, ज्यादा
बड़ी बात यह है, understand this thing and that is a point. और बहानेबाजी अब बंद करिए आप लोग, सवाल का जवाब दीजिए।
अमी अमीश अमीश जी अमीश जी अमीश जी अमीश जी अमीश जी अमीश जी, ज्यादा ज्यादा जोर से बोलने से ना तो मैं डरूंगा और ना मैं अपने पथ से विचलित होऊंगा।
राजीव जी, जी राजीव जी, जी
जो मुझे कहना वही कहूंगा। जो आप कहलवाना चाह रहे हैं, मेरे मुंह में रखना चाह रहे हैं, वो कभी आप सफल नहीं हो पाएंगे, इस जीवन में तो नहीं हो पाएंगे। मुझे अपनी बात कहने दें, कृपया मुझे अपनी बात कहने दें।
मेरे सवाल का कृपया करके जवाब दे दीजिए, अनुरोध ही है बस।
मैं विनम्रतापूर्वक अपनी बात कह रहा हूं। देखिए, आपने कहा, हाँ, मैं आप, आपके सवाल का जवाब दे रहा हूं।
जी।
राहुल गांधी जी ने ना तो ईवीएम मशीन पे कोई सवाल उठाया है, वो मायावती जी ने उठाया, तो आप बसपा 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 के प्रवक्ता से पूछिए।
जी।
हालांकि 2009 में शेष नारायण जी जैसे वरिष्ठ पत्रकार यहां बैठे हैं, 2009 में लालकृष्ण आडवाणी जी ने भी ईवीएम मशीनों पर प्रश्न चिन्ह लगाया था। तो क्या आडवाणी जी को हम ये कहते हैं वो सिर्फ नेता हैं?
आप दावे से कह रहे हैं कांग्रेस पार्टी ने ईवीएम पे सवाल नहीं खड़ा करा?
क्या ये कहेंगे? आडवाणी जी ने भी प्रश्न चिन्ह लगाया था 2009 में, तो बलूनी जी उसका जवाब बेहतर। मैं मैं तो ये बात कह रहा हूं, देखिए मैं तो इस बात को स्पष्ट कह रहा हूं, राहुल गांधी जी ने मणिपुर और गोवा के लिए कहा कि वह पैसे का इस्तेमाल हो रहा है। क्या गोवा में भारतीय जनता पार्टी के चीफ मिनिस्टर नहीं हारे थे?
जवाब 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 देखिए, गोवा पे मेरी डिबेट नहीं है जी।
क्या गोवा में भारतीय जनता पार्टी के जो मिनिस्टर्स हैं वो नहीं हारे थे? क्या गोवा में हम सबसे बड़े दल नहीं थे? क्या मणिपुर में हम सबसे बड़े दल नहीं थे?
देखिए, वो आठ बजे की डिबेट है, उस पर आप बहस करिएगा, आपके ऊपर वक्ता आएंगे उस पर बहस करेंगे।
क्या सुशासन और पार्टी में डिफरेंस की बात करने वाले लोग बाग अब किस मुंह से पार्टी में डिफरेंस की बात करेंगे गोवा और मणिपुर को लेकर के?
लेकिन मैं रुक करना चाहता हूं अनिल बलूनी का जवाब लेना चाहता हूं। अनिल बलूनी जवाब।
ईवीएम ईवीएम खराब होने
अनिल बलूनी जी अडवाणी जी पे
देखिए,
की बात
जवाब दे दें।
मैंने
एल के आडवाणी ने भी की थी
अडवाणी जी ने प्रश्न लगा था
अभी जब पहली बार
2009 में चुनाव हारने के बाद।
2009 में,
बोला तो मैंने यही कहा, अरे भाई रुक जाइए, अब सुन तो लीजिए, अब सुन तो लीजिए, अब बता रहा हूं।
और कहे तो मैं इनको प्रिंट आउट भी भेज दूंगा विभिन्न अखबारों का।
असली में मैंने पहले भी कहा कि मर्ज कहीं और है, इलाज कहीं और है। अरे rajiv tyagi जी रुक तो जाइए, मर्ज कहीं और है, इलाज आप कहीं और करते हैं। कांग्रेस के एमएलए वहां के और कांग्रेस के विधायक दल के जितने नेता हैं वो राहुल गांधी को पूरी रात फोन करते रहे।
मैं तो रुका हुआ हूं मेरे मित्र, मेरी शुभकामना तो ले ले पहले आप, मेरी शुभकामना ले लें अनिल बलूनी आप।
और
अनिल जी शुभकामना ले ले मेरी।
अरे मैं आपका, अरे बहुत धन्यवाद राजीव जी आपका बहुत, मैं आपकी, देखिए राजीव जी मैं आपकी शुभकामनाएं लेता हूं, आप मेरे वेल विशर्स के लिए धन्यवाद।
देखिए देखिए, आप बहस होने दीजिए।
लेकिन आप देखिए कि समस्या कहाँ है, आप वो नहीं देख रहे, और इसी कारण आपकी लगातार 14-15 लगातार 24 हारे हो चुकी हैं। समस्या कहाँ है वहां इलाज नहीं कर रहे हैं। राहुल गांधी को पूरा कांग्रेस के जितने विधायक हैं गोवा के, वो रात भर फोन करते रहे और राहुल गांधी कहीं दावत वावत में थे, फोन उठाया नहीं, और उस कारण आपको कुछ दिक्कत आती है तो हमारी जिम्मेवारी है क्या? अगर वहां सारे विधायक, मेजॉरिटी विधायक भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में लिख के देते हैं तो भाई हम क्या कर सकते हैं?
बलूनी जी, क्या आपने राहुल गांधी जी गेट पे अपना बिस्तर डाल लिया है?
इसलिए ऐसा rajiv tyagi जी मैंने कहा है, जनादेश का अपमान मत कीजिए, जनादेश का, जनादेश का
जी जी जी,
बलूनी जी, आप रात को अपने घर न रह करके राहुल गांधी जी गेट पे सोने लगे हैं क्या आजकल?
अपमान मत कीजिए। जनादेश अगर भाजपा के पक्ष में आता है, अगर मेजॉरिटी भाजपा के पक्ष में आती है तो आप उसको इस तरह से मत कीजिए।
ऐसे नहीं बताइए ना, जनादेश का अपमान तो आप कर रहे हैं गोवा में, मणिपुर में।
देखिए फिर आप लोग गोवा मणिपुर पे आ रहे हैं।
नहीं नहीं, मुझे, मुझे पता है,
मैं एक बात कहना चाहूंगा दस सेकंड
मेरी बहस का मुद्दा,
मुझे पता है,
की, सिर्फ दस
मेरी बहस का मुद्दा है क्या इस
मुझे मालूम है
सेकंड की,
नरेंद्र मोदी की जीत को
कि आज आप बात, आज आप इधर उधर
दस
नहीं
की बात
सेकंड की बात करना चाहूंगा।
पचा पा रहा विपक्ष?
करेंगे, आज आप मतलब की बात नहीं करेंगे।
नहीं नहीं हरीश, मैं मैं आपका रुख करता हूं, मैं मैं आपके पास राजीव जी आऊंगा, आपसे जवाब लूंगा। मेरे को अभी, मेरे को अभी, अब मेरे को अभी जाने दीजिए।
नहीं, पंजाब में डिस्कस कर लीजिए, पंजाब में नरेंद्र मोदी जी क्यों नहीं चल पाए, या पंजाब में भारतीय जनता पार्टी क्यों नहीं चल
मैं मैं मेरे को अभी नहीं नहीं
देखिए अमीश जी,
पाई, इस पर डिस्कस कर
मेरे को
आज rajiv
लीजिए।
शेष जी,
tyagi सीरियस डिबेट नहीं होने
और
गौरव भाटिया के पास
देंगे।
इस पर डिस्कस कर लीजिए कि गोवा
मैं अभी तक नहीं जा पाया,
अमीश जी,
में चीफ मिनिस्टर भारतीय जनता पार्टी के और छह मंत्री हार गए, आप उस पर डिस्कशन नहीं
मेरे को गौरव भाटिया के पास जाने दीजिए। देखिए आप गोवा पे अटक के
आज राजीव त्यागी
करेंगे।
रह रहे हैं बार बार।
सीरियस डिबेट नहीं होने देंगे, मैं बता रहा हूं आपको।
ये आपका प्रोग्रेटिव है,
नहीं Rajiv ji, not fair. Gaurav Bhatia का टर्न है।
ये आपका प्रोग्रेटिव है अमीश जी, मैं समझता हूं आपकी मजबूरियां।
गौरव भाटिया साहब, गौरव भाटिया, राजनीति के अंदर, राजनीति के अंदर एक तो विजेता होता है और एक होता है गुड लूजर। आप हारते भी हैं और आप जीतते भी हैं। चुनाव हारे भी जाते हैं और चुनाव जीते भी जाते हैं। इस मुल्क के अंदर नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बनने के बाद दिल्ली का चुनाव हारे भी हैं, बिहार का चुनाव हारे भी हैं, लेकिन आज उत्तर प्रदेश उत्तराखंड में अगर प्रचंड जीत हुई है तो हरीश रावत कहते हैं, क्योंकि rajiv tyagi बात बोल रहे थे, हमारे किस नेता ने यह बात बोली है? हरीश रावत कहते हैं ये ईवीएम का चमत्कार है। मायावती कहती है, मायावती कहती है ईवीएम में गड़बड़ है। Do you think Narendra Modi की इस जीत को ना पचा पाने का मतलब क्या है? आज आप एक नेता के तौर पे नहीं, राजनीतिक विश्लेषक के तौर पे मेरे साथ है। Your response to response to this Gaurav Bhatia.
अमीश जी देखिए, मैं इतना ही कहूंगा कि जब मायावती जी की प्रेस कॉन्फ्रेंस मैंने देखी और उन्होंने ईवीएम पे ठीकरा फोड़ा बसपा की हार का, तो मैं समझता हूं कि इससे दुखद कुछ नहीं है बसपा के लिए और भाजपा के लिए इससे सुखद कुछ नहीं है कि अपनी कमियों को दूर करने की बजाय पांच साल अपने घर से ना निकलना, वोटरों से संपर्क ना साधना, मुद्दे ना उठाना, ये इनकी विफलताएं हैं। लेकिन ये ईवीएम को ब्लेम करती है। और मायावती जी ने क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को इसके बाद लिखा, हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में कोई पिटिशन डाली? नहीं डाली। ये साफ दर्शाता है कि वो केवल मीडिया कंजम्पशन के लिए एक बहाना मात्र था कि उन्होंने ऐसा कहा। अब कांग्रेस की बात करते हैं। बहुत अच्छा होता, जैसे कि अभी कहा जा रहा था कि आप जब चुनाव हारते भी हैं तो जनता आपकी तरफ देखती है, किस ग्रेस से आप हार स्वीकार कर रहे हैं। आगे राजनीति बहुत लंबी पारी होती है, हार जीत चलती रहती है, लेकिन आप ग्रेसफुल हैं कि नहीं अपनी हार में, ये बहुत अहम बात होती है। राहुल गांधी जी ने बिहार का पूरा श्रेय लिया, लेकिन जब उत्तर प्रदेश में हार हो गई और आज पत्रकार उनसे पूछ रहे थे तो उन्होंने कहा संगठन में बड़े बदलाव की जरूरत है। मैं तो केवल इतना ही कहूंगा और न्यूट्रली ये बात कहूंगा कि कांग्रेस के पास भी टैलेंट की कमी नहीं है। सचिन पायलट जी हैं, उसके अलावा जितिन प्रसाद जी हैं, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी हैं, इनका उपयोग क्या हो पा रहा है? ये राहुल गांधी जी की छाया में जो है आज पनप नहीं पा रहे हैं।
नहीं नहीं, सचिन पायलट और जितिन प्रसाद तो वही हैं जो राहुल गांधी हैं।
तो अगर पार्टी को बड़ा बनना है तो भाजपा ने जैसे
राजीव त्यागी खुद है जमीन के नेता,
नहीं नहीं,
शिवराज
राजीव गांधी,
राजीव त्यागी का
सिंह, एक मिनट मैं
राजीव त्यागी के
नाम नहीं
अपनी बात कर
प्रवक्ता क्यों है?
ले रहे हैं, राजीव त्यागी का नाम नहीं ले रहे हैं आप, जितिन पायलट और कौन सचिन पायलट का नाम ले रहे हैं?
लूं पूरी। अरे मैं एक मिनट बात पूरी कर लूं, मैं अपनी बात पूरी कर लूं,
ये
वो लोग भी तो वही
मैं आपका नाम बिल्कुल,
शेष जी कह रहे हैं
मटेरियल हैं जो राजीव गांधी हैं।
मैं अपनी शेष, शेष नारायण
जो राहुल गांधी है।
कॉरिडोर रा, राहुल कॉरिडोर बंगलो जोन से बाहर ही नहीं जाते।
जी कृपया करके मुझे अपनी बात पूरी कर लेने दीजिए। मैं वेट कर रहा था, मुझे अपनी बात पूरी कर लेने दीजिए।
ना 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 ना, आप टैलेंट का जब नाम लीजिए तो राजीव त्यागी का
मैं देखिए देखिए
अरे बात तो पूरी कर लूं शेष नारायण जी।
नाम लीजिए, दिग्विजय सिंह का नाम लीजिए।
गौर, गौरव, गौरव भाटिया से रिप्लाई ले लेते हैं। गौरव भाटिया, शेष जी कह रहे हैं कि ये भी तो वही बटालियन है जो परिवार से निकल के आई है।
अरे राजीव, राजीव जी भी बहुत टैलेंटेड है, मैं उदाहरण दे रहा था, मेरी बात पूरी हो जाने दीजिए। एक, एक बात और कहूंगा, एक मिनट अम-, अमीश जी, एक मिनट, एक बात पूरी कहूं कि देखिए मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान, वसुंधरा राजे जी, मनोहर पारिकर जी और नरेंद्र मोदी जी भी, ये जब स्टेट के टैलेंट नचर किए तो भाजपा को आज उसका फायदा हो रहा है।
जी जी
और अगर कोई भी पार्टी चाहती है कि वो आगे बढ़े, चाहे वो समाजवादी पार्टी हो चाहे कांग्रेस हो, तो मेरिट को जो है उनको बढ़ावा देना होगा और अगर वो नहीं देंगे तो उसका हर्जाना जरूर आगे भरना पड़ेगा।
जी, हर जाना किसको भरना पड़ेगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा। राजीव त्यागी, आप सवाल का जवाब तैयार रखिए, क्योंकि राहुल गांधी कह रहे हैं संगठन में बदलाव होना चाहिए।
टिप्पणी करना चाहता हूं,
क्या आपको लगता नहीं है बदलाव कर देना चाहिए था उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में चुनावों में जाने से पहले? अब क्यों याद आ रही है ये तमाम बातें? और क्या बहानेबाजी से नरेंद्र मोदी की जीत कम हो जाएगी?
मैं जवाब दे दूं अब?
क्या ये तमाम बातें कहने से नरेंद्र मोदी और अमित शाह की जीत नीचे हो जाएगी? क्या ऐसा हो जाएगा क्या?
Welcome back, आप देख रहे हैं aar paar और आज aar paar में हम जोरदार बहस कर रहे हैं। ये देश की सबसे बड़ी बहस है और आज मेरे साथ राजीव त्यागी साहब हैं, अनिल बलूनी हैं, mh khan हैं, गौरव भाटिया और शेष नारायण सिंह हैं। आप गौरव भाटिया की एक बात पर शेष जी कुछ कह रहे थे, लेकिन मैं उस पर आऊँगा, लेकिन मैं राजीव त्यागी आपसे जानना चाहता हूं एक सवाल का जवाब, और आप कृपया करके इस सवाल का जवाब जरूर दीजिएगा। उमर अब्दुल्ला का एक ट्वीट आया जब उत्तर प्रदेश उत्तराखंड के नतीजे आए, उस उसके बाद एक ट्वीट आया और उन्होंने बोला कि 2019 तो विपक्ष भूल जाए, अब तैयारी 2024 की कर, करनी चाहिए, क्योंकि फिलहाल नरेंद्र मोदी का कोई विकल्प नहीं है। क्या आपको लगता है वाकई जिस तरह से अभूतपूर्व जीत हुई है, नरेंद्र मोदी का विकल्प ढूंढ पाना फिलहाल मुश्किल नजर आता है, जो बात उमर अब्दुल्ला कह रहे हैं, और इसीलिए आप बहाने ढूंढ रहे हैं इधर उधर के?
जी जी, देखिए देखिए, मैं तो मैंने शुरू से कहा और हमेशा कहता हूं अमीश जी, आपके साथ बहुत डिबेट मैं कर चुका हूं, हमेशा वक्त को मैं सलाम करता हूं। वक्त का इंतजार करिए, वक्त सबका सब्स्टिट्यूट दे देता है, सभी का सब्स्टिट्यूट आता है वक्त का, और शेर को सवा शेर जरूर मिलता है हिंदुस्तान में। तो ये समय समय की बात है।
तो वो सवा सेर राहुल गांधी नहीं है, मतलब आपको लग रहा है ढूंढा जाएगा वो सवा सेर, वो राहुल गांधी नहीं है, मतलब वो सवा सेर या उनको बनाने की कोशिश चल रही है अभी।
और रही बात उमर अब्दुल्ला जी के ट्वीट की, तो उनकी व्यक्तिगत राय है। नहीं, ये, ये देखिए, मैं एक उदा-, एक उदाहरण देता हूं, एक उदाहरण देता हूं।
मैं कुछ कहना चाहता हूं अमित जी।
अपने जीवन में, अपने जीवन में, अप, अपने जीवन में, अपने जीवन में अब्राहम लिंकन, हाँ, हाँ, उसी में, उसी, उसी में जवाब है, उसी में जवाब है, उसी में जवाब है, उसी में जवाब है ना।
उदाहरण नहीं, मेरे सवाल का जवाब दे दीजिए कृपया करके जनाब। आज आप अध्यात्म की बात थोड़ी ज्यादा कर रहे हैं, आज आप अध्यात्म की बात ज्यादा कर रहे हैं, आज आप वक्त की बात जरूर कर रहे हैं, आज आप वक्त की बात कर रहे हैं।
क्या बुरा है आध्यात्म का सहारा लेना, क्या बुरा है?
आज राजीव त्यागी आध्यात्मिक हो गए हैं एकदम।
या आध्यात्म को जीना क्या बुरा है? मैं जवाब देता हूं, इसका जवाब सुन लीजिए प्लीज, जवाब, जवाब सुन लीजिए प्लीज, जवाब सुन लीजिए।
जब जवाब दे दीजिए, 30 सेकंड है आपके पास।
देखिए, अब्राहम लिंकन अमेरिका में 16 या 18 चुनाव हारे। अब्राहम लिंकन अमेरिका में 16 और 18 चुनाव हारे, लेकिन देश के राष्ट्रपति बने। तो हमेशा राजनीति अनवरत प्रक्रिया है, इसको करते रहना चाहिए। रही बात गौरव भाटिया जी की एक बात से पूर्णतया सहमत हूं, पूर्णतया सहमत हूं गौरव भाटिया जी की बात से।
तो मतलब आप कह रहे हैं कि अभी राहुल गांधी और दस पंद्रह चुनाव हार जाएं, वो बने रहेंगे, उनके अलावा हमारे पास कोई नेता नहीं है, राहुल गांधी जस के तस रहेंगे, हार भी जाए लेकिन अगर 20 साल बाद बन जाएँगे तो हमें खुशी हो जाएगी।
भाई मैंने तो नहीं कहा, मैंने तो नहीं कहा, लेकिन मैंने तो बिल्कुल नहीं कहा।
फिर मान लीजिए फिर उमर अब्दुल्ला का ट्वीट आप मान रहे हैं, for me this is the news, क्या वो उमर अब्दुल्ला जो 2024 का ट्वीट कर रहे हैं उसको आप मान रहे हैं?
देखिए, मैंने, मैंने, मैंने,
ओके, शेष जी कुछ ऐड करना चाह रहे हैं, शेष नारायण सिंह,
नहीं, मैं ये पूछ रहा हूं,
मैंने ये कहा, मैंने ये कहा, मैं अगर आप कुछ,
शेष नारायण सिंह कुछ कहना चाह रहे हैं, फिर अनिल बलूनी आपके पास आ रहा हूं।
मैं
शेष जी
अगर, अगर आप ये कहते हैं कि राहुल गांधी इतने चुनाव हार चुके, तो हो सकता है 25वां चुनाव जीते हैं, ये भी है।
अरे खान, मैं ये कह रहा हूं कि नहीं, राजीव,
दूसरा, गौरव भाटिया जी की एक बात से सहमत हूं कि गौरव भाटिया जी ने, मैं शेष जी एक बात 10 सेकंड की टिप्पणी, 10 सेकंड करना चाहता हूं,
राजीव एक बात बता दो कि क्या आपकी पार्टी में, आपके पार्टी में
नहीं, अब आपने कर ली अपनी
10 सेकंड में कहना चाहता हूं।
विद इन the विद इन द पार्टी का डेमोक्रेसी का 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 कोई उम्मीद नहीं है।
बात, शेष जी का time है ये।
चंद्रशेखर जी शिमला में इंदिरा गांधी के मर्जी के खिलाफ कांग्रेस वर्किंग कमेटी इलेक्शन लड़े थे और जीते थे और इंदिरा जी ने उनको स्वीकार किया था। वन, जवाहरलाल नेहरू के कैंडिडेट थे जेबी कृपलानी, कांग्रेस प्रेसिडेंट का इलेक्शन लड़े थे 1950 में, हार गए थे और डॉक्टर जवाहरलाल ने स्वीकार किया था। महात्मा गांधी के कैंडिडेट थे पट्टाभि सीतारमैया उन्नीस में और वो नेताजी सुभाष चंद्र बोस से हार गए थे, महात्मा जी ने वो स्वीकार किया था। तो ये आपके यहाँ क्या ये कि वंशानुगत क्यों हो गया है कि सोनिया गांधी के बाद यही होंगे, इंदिरा गांधी के बाद राजीव गांधी ही होंगे, राजीव गांधी के बाद कि कांग्रेस जो है, एक बात बहुत साफ समझ लीजिए कि डेमोक्रेसी में सत्ताधारी दल की जो हैसियत होती है, अपोजिशन मजबूत की वही हैसियत होनी चाहिए। और अगर आपने अभी एक हमारे मित्र कह रहे थे कि साहब सचिन पायलट और जितिन प्रसाद को क्यों न लगाया जाए, तो भैया सचिन पायलट और जितिन प्रसाद तो यही उसी लुटेंस बंगलो जोन के प्रोडक्ट हैं, वही कॉकटेल सर्किट के प्रोडक्ट हैं जिसके राहुल गांधी हैं।
गौरव भाटिया कह रहे थे।
तो ओरिजिनल सवाल यह है कि क्या राजीव गांधी, rajiv tyagi का नंबर आएगा
मैं कुछ कहूं अमीर जी, मैं कुछ कहना चाहता
That is the point.
कि क्या गांव में
Why not Rajiv, why not rajiv tyagi? वही बड़ी बात है, rajiv tyagi क्यों नहीं हो सकते? अनिल बलूनी मैं आपके ऊपर आता हूं, अनिल बलूनी मैं आपके ऊपर आता हूं, आपके पास क्या राय, आप, आपकी क्या राय है?
मैं जवाब दे दूं, मैं जवाब दे दूं उसका जवाब दे दूं, क्योंकि मेरे को बीच में लाया गया व्यक्तिगत रूप से, मैं जवाब देना चाहता हूं।
क्योंकि बार बार कि नहीं नहीं, देखिए राजीव जी, राजीव जी, राजीव जी मैं आपके पास आऊंगा, आपकी बारी के साथ आऊंगा राजीव जी। अनिल बलूनी मैं आपके पास आता हूं, क्या आपको लगता है नरेंद्र मोदी की जीत पचा पाना इसलिए भी मुश्किल है क्योंकि 2019 की बात बार बार होती है, क्योंकि अमित शाह ने हमारे इंटरव्यू में बोला कि जी हां 2017 से 2019 की रणभेरी बचती है, उत्तर प्रदेश में जीत से 2019 की जीत का रास्ता निकलता है, इसलिए जीत पचा पाना मुश्किल है।
दस सेकंड दे दीजिए, दस सेकंड, क्योंकि मुझ पे, मुझे व्यक्तिगत रूप से लाया गया है ना बीच में।
बताइए अनिल बलूनी।
देखिए अमीश जी, इनको तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है क्या करें क्या ना करें। जिस, जिस तरीके से मोदी जी की सरकार और मोदी जी काम कर रहे हैं, इनको कोई रास्ता समझ नहीं आ रहा है, इनके पास कोई तोड़ नहीं है। और देखिए मोदी जी ने परसों भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में एक बहुत बड़ी बात कही, उससे इनको सबको सबक लेना चाहिए। मोदी जी ने कहा आज हम जीत गए हैं, जीतता उसी तरीके से होता है जैसे फलदार वृक्ष झुका होता है, उसी तरीके से हमको जीत की तरह लेना चाहिए। और आज हम जीते हैं, ये जिन लोगों ने वोट दिया ये उनकी सरकार है, और जिन लोगों ने वोट नहीं दिया ये उनकी भी सरकार है, ये सरकार सबकी सरकार है। ये है जीत का तरीका। और ये जीत का कौन सा तरीका अपना रहे, ये कौन सा जीत का तरीका बता रहे हैं? कभी कहते हैं ईवीएम झूठी हो गई, कभी कहते हैं फला झूठी हो गई, लेकिन वास्तविकता क्या है अमीश जी कि मोदी जी जिस तरह से काम कर रहे हैं, मोदी जी जिस तरह से योजनाओं को गरीबों को लिए काम कर रहे हैं, उससे सब कुछ सारा गरीब, वंचित, शोषित महिलाएं सब भारतीय जनता पार्टी की तरफ बदल गया है और इनके पास कुछ बचा नहीं है।
नहीं, ईवीएम झूठी होगी उस पर तो बहस होगी।
इनके पास ना विजन है ना काम करने की ताकत है, इसलिए सब परेशान है। और अमीश जी मैं कहता हूं जिस तरीके से हमारी सरकार काम कर रही है, 2019 में मैं आज अमीश जी आपके चैनल पे कहता हूं दो के फिगर को हम पार करके 300 के फिगर को पार करेंगे, ये बात तय है। और ये लोग मर्ज को नहीं ढूंढेंगे, ये लोग ऐसी ही बातें करते रहेंगे, हम काम करते रहेंगे। और जो मोदी जी ने कहा है कि
M H Khan.
मैं कुछ कहूं अब अमीश कहूं क्या?
जीत को इसी तरीके से लेके एक नए न्यू इंडिया, एक न्यू इंडिया
मैं एक बात कहना चाहता हूं
Okay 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 Anil
बनाने के लिए काम करे भाजपा का
अमीश जी,
Baluni, Anil
आरती,
कृपया पंद्रह सेकंड दीजिए।
Baluni, अभी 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 आप 2017 की जीत की खुशी मनाइए, 2019 में मत आइए।
हम न्यू इंडिया बनाने के लिए काम करेंगे, हम सकारात्मक राजनीति करेंगे, हम नकारात्मक काम नहीं करेंगे।
मैं कुछ कहूं अब अमीश जी,
नहीं गौरव भाटिया, मैं आपके पास आता हूं। mh khan काफी देर से डिबेट में नहीं आए, mh khan की बारी है। mh khan, चुनाव जीते जाते हैं, चुनाव हारे जाते हैं, चुनाव जीते जाते हैं, चुनाव हारे जाते हैं।
जी जी मैं जी
2012 में भी आप हारे, 2017 में आपका सुपड़ा साफ हो गया। इसका मतलब ईवीएम खराब हो गई।
जी
बिहार में ईवीएम खराब नहीं हुई थी, दिल्ली में ईवीएम खराब नहीं हुई थी, अभी आपको ईवीएम खराब दिख रही है।
बिल्कुल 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 नहीं नहीं देखिए दिल
मानते हैं आप, आप, आप बंद दरवाजे में चुनाव लड़े इसलिए हार गए।
नहीं, ये या आप, आप कैसे इल्जाम ये लगा सकते हैं? ये इल्जाम आप नहीं, नहीं लगा सकते हैं। मैं, मैं बात इस बात को कहना चाहता हूँ, देखिए दिल्ली का चुनाव हो चाहे बिहार का चुनाव हो, इन लोगों ने उस चीज़ को मैनेज नहीं किया। लेकिन उत्तर प्रदेश के चुनाव में जहाँ से प्रधानमंत्री हो, चुन के गए हुए हैं, इसमें इन्होंने ईवीएम का खेल किया। मैं आपको उदाहरण देता हूँ, अयोध्या विधानसभा में तीन लाख सोलह हजार सात सौ बाईस वोटर हैं, वोटिंग हुई एक लाख नब्बे हजार तैंतीस, जो कि साठ परसेंट होता है। लेकिन वोट काउंट हुए दो लाख सत्रह हजार चार सौ अट्ठासी, तो सत्ताईस हजार, सत्ताईस हजार चार सौ पचपन वोट कहाँ से एक्स्ट्रा आ गए?
कहना क्या चाह रहे हैं? देखिए आप कहना क्या चाह रहे हैं, इलेक्शन कमीशन, इलेक्शन कमीशन बीजेपी के साथ मिल गया और उसने उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में जीत दिला दी और पंजाब में इनको हरवा दिया।
मैं कह रहा, मैं कह रहा, मैं दूसरी बात बता रहा हूं। देखिए, इलेक्ट बिल्कुल बिल्कुल बिल, बिल्कुल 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 वहां छोटे देखिए सुनिए मेरी बात, अब बात अपनी आंखें अपनी ही बात रखिएगा, मैं तो आंकड़े के साथ बात कर रहा हूं ना।
नहीं वाह, बिल्कुल ही आप तो इतने आश्वस्त होकर बात कह रहे हैं, यानी इस देश के लोकतंत्र पर आपका भरोसा नहीं है, इस देश के लोकतंत्र पे आपका भरोसा नहीं है। mh khan,
देखिए मैं आप, मैं आप, देखिए आप बोलने नहीं देंगे तो कैसे बोलेंगे हम? आप बोलने तो दीजिए, आप मुझे बोलने नहीं देंगे तो फिर आप, आपकी मर्जी के हिसाब से बोलूं तो सही, अपने मर्जी के हिसाब से बोलूं तो गलत।
आप बोलिए, पर आप बोलेंगे, आप बोलेंगे
ये देखिए आपको बता रहा हूं मैं, मैं मेरे पास कागज है। देखिए इन्होंने, इन्होंने पंजाब की जो बात कर रहे हैं, पंजाब में जी बिल्कुल आप बातें सुनिए, हम, हम बता रहा हूं आप, आप सुनिए, जिस, जिस अरे साहब कमाल कर दिया आपने, बात ही नहीं सुनना है तो मैं क्या करूं, चुप हो जाऊं?
नहीं, क्या कागज है? ईवीएम खराब होने का कागज है? अरे जनाब, ईवीएम देश की मर्जी के हिसाब से बोली है, मायावती के हिसाब से नहीं बोली। ओके,
आप कहिए तो नहीं बोलूं मैं, अमित जी या तो कहिए नहीं बोलूं मैं, बात हमारी रखने दीजिए, अगर आप बुलाया है आपने तो हमको रखने दीजिए।
अरे जनाब अगर मजबूत तथ्य हैं तो कोर्ट में चले जाइए। गौरव भाटिया ने तो बोला अगर मजबूत तथ्य थे आज सुबह पीआईएल फाइल करते हैं आप लोग कि गलत हुआ है।
देखिए गौरव, गौरव भाटिया तो समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता आज भी हैं, उन्हीं तरह से बोल रहे हैं।
गौरव भाटिया चुनावी विश्लेषक है, वो समाजवादी पार्टी को छोड़ चुके हैं, पर्सनल आरोप नहीं लगाएंगे आप।
देखिए कोर्ट, कोर्ट में नहीं, हमने चुनाव आयोग को चिट्ठी लिखी है। नहीं नहीं, ये कहां से आज, आज, आज दो दिन में विश्लेषक कहां से हो गए?
Gaurav Bhatia, Gaurav Bhatia, respond to MH
दो दिन में विश्लेषक कहां
मैं कुछ
Khan,
गए?
कहूं अब अमीश?
शेष नारायण जी अगर कहते हैं तो समझ में आती बात, शेष नारायण जी अगर कहें तो समझ में बात आती है।
respond to MH Khan. Gaurav Bhatia,
ये कहां से विश्लेषक हो गए?
अरे शेष जी भी वही
देखिए
पहली बार आपके टीवी में देख रहा हूं विश्लेषक के रूप में।
बात बोल रहे हैं।
अब मैं अपनी बात रख सकता हूं?
देखिए अब आप बात पूरी मेरी होने दीजिए।
नहीं, गौरव भाटिया को अपनी बात रखने दीजिए आप।
शेष नारायण जी अगर बात कहें तो समझ में बात आती है, लेकिन गौरव भाटिया जी आप वही बात आप भाषा बोल रहे हैं जो जो समाजवादी पार्टी में थे, वही भाषा बोल रहे हैं।
अब मैं अपनी बात कर सकता हूं। मैं अभी जब हाँ चलिए,
अब मेरी बात नहीं पूरी होने देंगे तो कहां से बात आएगी?
अब मैं बोल सकता हूं खान साहब, आपने बोल ली अपनी बात, अब मैं बोल लूं।
मेरी बात तो पूरी होने दीजिए। देखिए एक गांव नहीं, नहीं अभी नहीं बोल सकते आप, आपका बहुत टाइम ले लिया, हमारा कोई टाइम नहीं, पहले हमको बोलने दीजिए।
अब आप आप हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं चले गए?
देखिए एक कपूर, देखो, देखिए, देखिए, सुनिए, सुनिए, अरे भाई बात सुनिए तो, पहले बात तो सुनिए, ये तो देखिए पहले कागज तो देखिए, कागज नहीं देख रहे हो आप, आप बताइए ना।
मायावती ने मायावती जी ने कहा कि ईवीएम में गड़बड़ी है। जब 2007 में मायावती की सरकार बनी थी तब ईवीएम में गड़बड़ी नहीं थी। आप बताइए, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में क्या आपने पत्र लिख के कहा ईवीएम में गड़बड़ी है?
बिल, बिल्कुल गड़बड़ी लिखा था हमने, हमने कहा गड़बड़ी है, इसको, इसमें इसकी जांच होनी चाहिए और दोबारा चुनाव होना चाहिए, ये भी मैंने कहा, ये भी मैंने कहा, ये भी कहा मैंने
नहीं तो आप ये कागज न्यायालय में क्यों नहीं रखते हैं? सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट, माननीय सुप्रीम कोर्ट जाइए, हाई कोर्ट जाइए, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जाइए।
भाई EVM
अच्छा, M H Khan, M H Khan,
2007 में जब मायावती जी को
का ईवीएम का वो भी
M H Khan, M H Khan, M H
पूर्ण बहुमत मिला था
जाएंगे, वो भी, वो
Khan, hold on, okay,
तब ईवीएम में
भी जाएंगे,
I want to question
गड़बड़ी नहीं थी।
वो भी जाएंगे, पूरा डेटा आ जाएगा, वो भी जाएंगे, आ जाएगा पूरा उसका डेटा जाएंगे ji.
M H Khan tonight. M H Khan, hold on, Shesh hold on. M H Khan, M H Khan, आपने वोट डाला था नहीं डाला था? M H Khan, M H Khan, hear me out, आपने वोट डाला था नहीं डाला था?
माया मायावती जी पांच साल अपने बंगले में सोती रही।
अपना वोट डाल के आए थे, यस और नो में जवाब दीजिए। नहीं नहीं, अपना वोट डाल के आए थे, नहीं डाल के आए थे आप? एम एच खान,
ये आप, आप ये अपना अल्फाज वापस ले लीजिए, सोती रहती है, आपसे क्या लेना देना, सोती रहती हैं। आप कौन से विश्लेषक बन गए आज, बड़े भारी विश्लेषक, समाजवादी पार्टी की भाषा बोल रहे हैं आप, आप निकाल के बाहर कर दिए गए तो आप इस तरह से बोल रहे हैं, सोती
गौरव भाटिया,
अरे
देखिए भाषा की मर्यादा
रहती हैं, आप
हमने जो कहना
रखिए खान साहब।
बैठी है, क्या मतलब इसका है?
था कह दिया, आपको अच्छा नहीं लगा तो क्या करें बताइए।
पर्सनल अटैक नहीं होना, पर्सनल अटैक कर सकते हैं आप, पर्सनल अटैक कैसे कर सकते हैं आप? आप पर्सनल अटैक कैसे कर सकते हैं? आप जागते रहते हो रात दिन क्या? आप रा, रात दिन जागते रहते हो, वो सोती रहती हैं।
मैं तो ये कहूंगा कुंभकर्णी नींद में सो रही थी, कुंभकर्णी नींद में आज तक कभी जनता से आके रोड पे मिली है, कभी गाड़ी से उतरी, किसी से बात करी?
इतनी बड़ी पार्टी खड़ी कर दिया, आपको समझ नहीं आता है, आपको समझ नहीं आ रहा है इतनी। आपने मिलाया कभी?
जब वो मुख्यमंत्री भी रही पांच साल, कोई उनसे मिल नहीं सकता था।
आपने कभी सभासदी चुनाव लड़ा है? कभी सभासदी चुनाव लड़े हैं आप क्या?
आपको पता है कि ये नहीं
कभी सभासदी चुनाव लड़ रहे हैं क्या? आप बताइए, आप क्यों निकाले गए?
नहीं, जो हम लड़े ना लड़े, हम अपनी बात रखने की स्वतंत्रता तो रखते हैं।
समाजवादी पार्टी से क्यों निकाले गए आप? आपको प्रवक्ता पद से क्यों हटाया गया? जरा अपनी बात बताइए ना।
हमें चुनाव जब लड़ना होगा हम लड़ेंगे और जीत के भी आएंगे।
आप, आप समाजवादी पार्टी प्रवक्ता पद से हटाए क्यों गए?
आप चिंता ना करिए उस बात की।
अपनी कमी बताइए ना।
आप जाइए सर्वोच्च न्यायालय, अनर्गल अनर्गल बयान मत लगाइए, ये उचित नहीं है।
आप काबिल थे, बहुत बड़े काबिल इंसान थे, तो आपको पार्टी से निकाला क्यों गया? आपको प्रवक्ता पद से हटाया क्यों गया?
मायावती ने ये नहीं
अरे जनाब,
आप इतने काबिल
कहा कि वो चुनाव
जनाब, जनाब,
थे तो आपको प्रवक्ता पद से हटाया क्यों गया?
हारी है, ग्रेसफुली accept करना चाहिए
अरे M H Khan, M H Khan, M
अब वापसी नहीं होने
था कि ये
H Khan, फिर वो आपके
वाली आपकी,
उनकी हार है,
बारे में कुछ बुरा भला बोलेंगे।
अब आपकी वापसी नहीं होने
जनता ने उनकी
फिर आप चाहते हैं कि
वाली है।
राजनीति को न...
चाहे
इतनी पर्सनल लेवल पे ये लड़ाई हो जाए कि आप एक दूसरे पे पर्सनल आरोप लगाएं। अगर गौरव भाटिया ने बोलना शुरू कर दिया फिर आपको भी तकलीफ होगी। इसलिए मुझे लगता है पर्सनल अटैक नहीं करना चाहिए, हम मुद्दों की बात कर रहे हैं, मुद्दों की बात करनी चाहिए। लेकिन इंटरेस्टिंग ये है, ये सब कुछ हुआ मायावती को ध्यान में आया कि ईवीएम खराब है, वो ध्यान में आया चुनावी नतीजे आने के बाद, जब बीजेपी 300 के पार चली गई और आप 25 के आसपास रह गए, उसके बाद तो 20 के आसपास रह गए, तब आपको ध्यान में आया। क्यों उससे पहले क्यों नहीं आया? उससे पहले क्यों नहीं आप बोली जब वोटिंग हो रही थी कि ईवीएम में कुछ दिक्कत आ रही है, जो भी बटन दबा रहे हैं वोट कमल को जा रहा है?
बड़ी बात यह है। और क्या वाकई कांग्रेस पार्टी राहुल गांधी कुछ हल्के बयानों की आड़ में छुपने की कोशिश कर रहे हैं? क्योंकि ये हार जितनी जीत प्रचंड है उतनी हार भी प्रचंड है। और क्या जो उमर अब्दुल्ला ने बोला 2019 तो छोड़िए 2024 में भी मोदी का कोई सानी नहीं होगा, क्या वाकई विपक्ष को नरेंद्र मोदी की इस जीत से अब डर लगने लग गया है 2019 का? कुछ ये भी पहलू है। Welcome back, आप देख रहे हैं aar paar और मेरे साथ अनिल बलूनी, rajiv tyagi, mh khan, गौरव भाटिया और शेष नारायण सिंह है। इस दौर में मैं आपके पास आना चाहता हूं राजीव त्यागी, क्योंकि आप कुछ कहने की कोशिश कर रहे थे। मैं आपके पास आऊंगा, लेकिन उससे पहले शेष नारायण सिंह से कमेंट लेना जरूरी है, ओपनिंग रिमार्क लेना इस दौर में जरूरी है। शेष नारायण सिंह, चुनावों में हार जीत होती है, हमें सब हम, हम, हम सबको पता है, एक पार्टी हारती है दूसरी जीतती है, लेकिन आरोप प्रत्यारोप का स्तर यह हो जाए कि ईवीएम में गड़बड़ी है, पैसा लगाया गया है, क्या आपको लगता है कि ये कहीं ना कहीं ये कहने की कोशिश है मैच हार जाए कप्तान का दोष नहीं है, बाकी हर चीज का दोष है, फील्ड का दोष है, बॉल का दोष है, लेकिन कप्तान का कोई दोष नहीं है? क्या कांग्रेस पार्टी उसी एजेंडे पे काम कर रही है, कप्तान को कुछ नहीं होना चाहिए, यानी राहुल गांधी को कुछ नहीं होना चाहिए, बाकी सवाल खड़े होते नहीं, और उसी तरह से बीएसपी में मायावती पे उंगली नहीं उठनी चाहिए, बाकी हर चीज पे सवाल खड़ी कर दी।
मोदी जी की जो जीत है, इसी तरह की जीत इंदिरा गांधी को उन्नीस सौ इकहत्तर में मिली थी, राजीव गांधी को उन्नीस सौ चौरासी में। और उन्नीस सौ इकहत्तर में जो अपोजिशन था इतना दमदार था, ज्योतिर्मय बसु, अटल बिहारी वाजपेयी, मधु लिमये, इंद्रजीत गुप्ता, भूपेश गुप्ता, एकदम चार साल के अंदर चौहत्तर चौहत्तर आते आते इंदिरा गांधी को इमरजेंसी लगाने के बारे में सोचना पड़ा, पचहत्तर में इमरजेंसी लगा दी। तो आज विपक्ष के जो रोल है, आप हार गए लेकिन डेमोक्रेसी में आपका रोल खत्म नहीं होता, मजबूत होता है। लेकिन सवाल बुनियादी यह है कि राहुल गांधी अगर अपने ग्रैंड ग्रैंड मदर के बाद तीसरी पीढ़ी है और इस बीच उनकी मां भी रह चुकी हैं, तो चार उनके परिवार के लोग अध्यक्ष रह चुके हैं पार्टी के, तो ये ऑटोमेटिक होता है, इनहेरिटेंस है। इंटरनल डेमोक्रेसी अगर अपोजिशन की नहीं होगी तो हमें, हम आपको बता दें कि कलकत्ते में जब उन्नीस सौ बासठ में गैर कांग्रेसवाद के चार कैंडिडेट्स की घोषणा करने के बाद तिरसठ में लोहिया जी ने की थी, तो पानी पी पी के जॉर्ज फर्नांडिस ने उनका विरोध किया था, और लेकिन बाद में जब गैर कांग्रेसवाद एक्सेप्ट हो गया तो उन्होंने उसको स्वीकार किया और दीनदयाल उपाध्याय, जेबी कृपलानी और डॉक्टर लोहिया चुनाव लड़े, दीनदयाल जी को वहां के राजा ने हरा दिया।
जी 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 अभी जी
सुन लो पूरी बात। तो डेमोक्रेसी में अपोजिशन का जो रोल है वो है, और अगर ये राहुल गांधी हर हार के बाद अपने आप को नहीं जिम्मेवार ठहराएंगे, दूसरों को ही राज्यों का नेता बदल देंगे, अरे भैया पहले तुम अपने को तो बदलो।
जी
और मैं कहता हूं कि कांग्रेस में आज भी टैलेंट की कमी नहीं है, राजीव की बात सही है, उनको मौका तो दो।
ओके, गौरव भाटिया कुछ कहना चाह रहे हैं। जी जी गौरव भाटिया, आपका क्या पॉइंट है? राजीव मैं आपके पास आ रहा हूं। गौरव भाटिया।
मैं प्लीज़
या अमीश, अगर हम देखें नरेंद्र मोदी जी आठ में से आठ सीटें वाराणसी की जीते हैं, राहुल गांधी अमेठी में पाँच में से केवल एक सीट जीते हैं, अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में भी हार रहे हैं।
गौरव भाटिया,
और आज इस बात से कोई मना नहीं कर सकता है कि भारत में इस वक्त सबसे बड़े नेता नरेंद्र मोदी जी हैं और जिस तरह से पूरा चुनाव उत्तर प्रदेश का माइक्रो मैनेज अमित शाह जी ने किया, मैं समझता हूँ उसका असर पड़ा। ये चाहिए और विपक्षी पार्टियों को भी कि अपने काडर का यूटिलाइजेशन करें, हवा में हवा में चुनाव ना लड़े और अच्छे लोगों को आगे लाए, जिसमें मेरे भाई राजीव त्यागी भी हैं।
ईवीएम का असर नहीं है आपकी राय में। जो बात mh khan कह रहे थे, mh khan एक आंकड़ा भी लेके आए हैं अयोध्या का।
राजीव त्यागी बहुत जमीन के नेता है, ऐसे लोगों को आगे आने का मौका देना चाहिए सभी पार्टियों को।
जी राजीव त्यागी, सारी बातें एक तरफ, कप्तान तो कप्तान होता है, हार और जीत उस पर निर्भर करती है और हार जीत
देखिए
राजीव त्यागी राहुल गांधी से ज्यादा टैलेंटेड हैं।
की जिम्मेदारी भी होती है।
नहीं नहीं, राजीव त्यागी राहुल गांधी से ज्यादा टैलेंटेड है, इसका विश्वास मैं दिलाता हूं।
देखिए डेमोक्रेसी, अरे अरे छोड़िए छोड़िए, ये सब, इससे कोई असर नहीं पड़ता है इन सब चीजों से। सुनिए अब, अब मेरी बात, in democracy you sail in the same boat, all of us. आप डेमोक्रेसी में, प्रजातंत्र में एक ही नाव में चलते हैं। निश्चित रूप से जब आप जीतते हैं तो सभी जीतते हैं, हारते हैं तो सभी लोग बाग हारते हैं। और 2014 के चुनाव के बाद राहुल गांधी जी पहले व्यक्ति थे जिन्होंने हार की जिम्मेदारी ली थी और स्वयं कहा था कि मैं हार की जिम्मेदारी लेता हूं।
ऐसा।
मुझे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस आज भी याद है उनकी। दूसरी बात मैं कहना चाहूंगा, दूसरी बात मैं कहना चाहूंगा, शेष नारायण जी ने मुझे बीच में लाए कि राजीव त्यागी बहुत टैलेंटेड हैं, उसके लिए साधुवाद, लेकिन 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 मैं लेकिन मैं एक बात कहना चाहता हूं, प्लीज प्लीज,
नहीं, वो हार की जिम्मेदारी लेने के बाद हुआ क्या था? नहीं राजीव त्यागी, होल्ड ऑन, उस हार की जिम्मेदारी लेने के बाद हुआ क्या था? हुआ क्या था? नहीं, हार की जिम्मेदारी लेने के बाद हुआ क्या था? कुछ आमूलचूल परिवर्तन हुआ था पार्टी के अंदर, या राहुल गांधी ने राहुल गांधी ने थोड़ी दिन के लिए थोड़ी दिन के लिए थोड़ी थोड़ी दिन के लिए विराम दे दिया था अपने आप को, हुआ क्या था उसके बाद?
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से मैं मैं बता, मैं बता देता हूं, बता देता हूं ना आपको, बता देता हूं ना आपको, हाँ बता देता हूं, बत, बता देता हूं, सुन लीजिए ना, सुन लीजिए, सुनेंगे
मैं जानना चाहता हूं। आपने बोला मुझे वो
नहीं अमीश
जब तो बताऊंगा आपको,
प्रेस कॉन्फ्रेंस याद है,
जी, अमीश जी मुझे एक बार मौका
सुनेंगे
फिर आपको यह भी
दीजिए।
जब तो बताएंगे।
याद होगा कि उसके बाद हुआ क्या था। अनिल बलूनी, होल्ड ऑन, answer me that.
ये यही गांधी फैमिली की ब्यूटी है, यही हमारे लोकतंत्र की ब्यूटी है पार्टी के, कि गांधी फैमिली टोटल जितने भी स्टेट के लीडर्स हैं उनको फ्री हैंड देने का काम करते हैं। और अमरिंदर सिंह जी को फ्री हैंड दिया गया था, हरीश रावत जी को भी फ्री हैंड दिया गया था, उत्तर प्रदेश में भी फ्री hand दिया गया था, सबको फ्री हैंड देते हैं।
I can't stop laughing, I can't.
और मैं गर्व के साथ कह सकता हूं गांधी फैमिली हमारे लिए न्यूक्लियस है और हमारी सेंटर ऑफ ग्रेविटी है।
आप कह रहे हैं आपके यहाँ पे फ्री हैंड दिया जाता है। आप मुझे बताइए राहुल गांधी ने कितनी रैलियां करी पंजाब में, कितनी रैलियां करी उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में?
We love them, we love them. आप, आप हेट करिए, आपका राइट है, लेकिन हम लव करते हैं। अमीश देवगन आप हेट करिए, ये आपका राइट हो सकता है, लेकिन हम लव करते हैं उन्हें, वो हमारी न्यूक्लियस है।
सर सवाल का जवाब नहीं दिया। देखिए राजीव जी, चुनाव हो चुका है, प्रचार खत्म हो चुका है, नतीजे आ चुके हैं।
मैंने जब जवाब दिया तो सही आपको।
अरे मानिए तो सही, गलती को मानिए तो सही कहीं पर।
रही बात, रही बात देखिए,
आप तो आप तो गलती में गलती निकाल रहे हैं।
तो, तो आज राहुल गांधी जी ने कहा ना, स्पेशली राहुल गांधी ने स्पेशली कहा कि निश्चित रूप से हमें संगठन और मजबूत खड़ा करना होगा।
जी
उन्होंने कहा कि संगठन हमें मजबूत खड़ा करना होगा और बहुत सारे आमूलचूल परिवर्तन करने होंगे।
2014 के बाद का आपने खुद बोला, अभी आपने खुद बोला 2014 के बाद बोला कि ये हार मेरी जिम्मेदारी है, अभी संगठन मजबूत करना पड़ेगा।
ये राहुल गांधी जी ने भी कहा।
भाई पिछले ढाई से तीन सालों में क्या करा है? बड़ी बात यह है, रिपोर्ट कार्ड मेरे सामने है।
नहीं नहीं, देखिए देखिए, Amish ji Amish ji report card आपके सामने है तो कुछ चीजें मेरे सामने भी हैं।
ओके कुछ अनिल बलूनी ऐड करना चाह रहे हैं। You you made your point Rajiv Tyagi. Now you made your point non stop नहीं हो सकता। नहीं, मेरे सामने भी है रिपोर्ट
अनिल बलूनी से एक
अमीश जी
कार्ड।
बात कहना चाहूंगा,
देखिए,
तो रिपोर्ट कार्ड में अव्वल अव्वल दर्जे से पास हो रहे हैं क्या?
जीत पे इतना इठलाइए मत, इतना अहंकार मत करिए, समय बहुत बलवान है,
अरे जनाब, आज आप समय की धुर्री पर अटके पड़े हैं।
समय बहुत बलवान है अनिल बलूनी जी,
समय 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 डिबेट में भी होता है सर। समय की बात अब चार
समय सबसे
अरे
अमीश जी
बलवान
बार ही कर
देखिए,
है।
चुके हैं, तो उस समय को समझिए ना,
समय समय बलवान हो जाता है अगर
अमीश देवगन जी एक बात कहना
समय बलवान होता है तो समय
आदमी मेहनत करता है,
चाहूंगा कि if
को जाया मत करिए ना,
कर्म से समय को बलवान
winter comes can
समय को जाया मत
बनाया जाता है।
spring be far behind.
करिए ना सर, समय बलवान
समय बड़ा
अगर सर्दी
होता है तो डोंट
बलवान है, मेहनत नहीं
आती है तो बसंत
वेस्ट टाइम.
करेंगे तो समय
भी आता है,
व्यूअर्स का भी टाइम होता है सर।
बलवान कैसे होगा
आप
सर्दी आती है तो
आगे?
ओके अनिल बलूनी,
बसंत भी आता है, इसका ध्यान रखिएगा।
मेहनत करके आप समय को बलवान बनाते हैं।
और प्रत्येक व्यक्ति के जीवन काल में आता है, प्रत्येक संस्था के जीवन काल में आता है,
अमीश जी, नहीं नहीं,
अरे जनाब आप ये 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 जीवन दर्शन देना बंद करिए।
प्रत्येक देश के जीवन काल में आता है। If winter comes can spring be far behind.
बात पॉलिटिक्स की हो रही है, बात
और मैं
बिल्कुल राजीव त्यागी
राजनीति की
कहना चाहूंगा कांग्रेस
से मैं सहमत
हो रही है,
के जितने लोग
हूं।
सबके जीवन
बात मुझे सुन रहे हैं,
अमीश जी देखिए,
काल में आता है, मुझे भी पता है सर।
उत्तिष्ठत
अमीश
ओके
जागृत प्राप्य नवरानी
जी
सर, सर आप समय की बात कर रहे थे, समय बहुत बलवान है, समय की इज्जत करते हैं हम सब लोग।
निबोधत, उठो, जागो और अपने लक्ष्य को प्राप्त करके रहो, लड़ो, आगे बढ़ो।
Okay Anil Baluni respond to it. Sir समय की इज्जत कर लेते हैं, जवाब ले लेते हैं एक और। व्यूअर भी देख रहा है, नहीं तो बंद कर देगा टीवी, चला जाएगा, बोलेगा नहीं देखनी है
देखिए, अमी अमीश जी
मैं कहना चाहूंगा
debate.
देखिए, अमीश
Okay sir, you made your point
उत्तिष्ठत
जी वाकई,
sir.
जागृत प्राप्त
मेरे सवाल का जवाब आपने अभी तक नहीं दिया था पर।
अमीश जी, अमीश जी,
ओके अनिल बलूनी,
अमीश जी देखिए, अमीश जी, अमीश जी देखिए, समय वाकई बलवान है। राजीव त्यागी ठीक कह रहे हैं, इनको समय मिला था, इन्होंने भ्रष्टाचार किया, काम नहीं किया। हमको समय मिला है, हम उस समय में काम कर रहे हैं, समय बलवान है और उसका ही प्रतिफल है कि जो अब सब कुछ हो रहा है। देखिए अमीश जी, जब सरकार बनने के बाद कुछ उत्तर प्रदेश के अंदर उपचुनाव हुए थे और उस चुनाव में कांग्रेस और समाजवादी पार्टी जीत गई थी, तो राहुल गांधी भी कह रहे थे कि देखिए सरकार का फेलियर हो गया और हमें एक उपचुनाव जीत गए थे, बनारस हार गए थे बनारस में, और पंचायत चुनाव को लेकर आ गए थे कि अब मोदी जी को जवाब देना चाहिए। अरे भाई अब तो जवाब दीजिए, हमने तो अपना काम करके दिखाया है। राहुल गांधी तो जरा जवाब दे ही तो लेना, उनके यहाँ सारी सीटें हार गए हैं, रायबरेली में सारी सीटें हार गए हैं,
आपकी राय के अंदर आपका, आप भी, आप भी पॉलिटिकल पार्टी है, आपको क्यों लगता है ये
रही है सरकार के।
अब कौन जवाब देगा?
बौखलाहट 2019 के लिए, ये बौखलाहट 2019 के लिए, ये लामबंदी 2019 के लिए आम आदमी पार्टी, जेडीयू, कांग्रेस सब एक तरफ आ रहे हैं, ये लामबंदी 2019
आज भी वही बात है, बात बलूनी जी आज भी वही है, डिबेट करने का तरीका भी वही है। पांच अचीवमेंट बताइए मोदी सरकार के, बीजेपी सरकार के पांच अचीवमेंट बताइए।
देख
के लिए? सीधा सवाल है मेरा अनिल बलूनी।
देखिए अमीश जी, हाल अम, अमीश जी बिल्कुल देखिए, ये देखिए अमीश जी, ये तो सत्ता के बगैर तड़फ रहे हैं और बिना पानी की मछली की तरह तड़फ रहे हैं और ये किसी तरीके से देखिए अनहोली अलायंस कर रहे हैं, किसी तरीके से जुड़ जाओ, बीजेपी को हराओ, बीजेपी को हटाओ, कुछ करना पड़े, विचारधारा का कत्ल करना पड़े, सिद्धांतों का कत्ल करना पड़े, सब कुछ को कर दो, लेकिन किसी तरह से बीजेपी को हटाओ और उल जलूल बातें करो। अब जिस तरह की उल जलूल बातें हरी ये राहुल गांधी कर रहे हैं, मायावती जी कर रही हैं, सोशल मीडिया पे देखिए मजाक उड़ रहा है, गांव चौराहों पे देखिए मजाक उड़ रहा है कि नाच ना जाने आंगन टेढ़ा।
हरीश रावत कह रहे हैं ईवीएम का चमत्कार है। ओके राजीव त्यागी रिस्पॉन्ड।
चुनाव नहीं, अब हरीश रावत देखिए, हरीश रावत चुनाव
आप अचीवमेंट की बात कर रहे थे, महाराष्ट्र हरियाणा,
विनाश का मूल अहंकार होता है,
हार जाते हैं,
महाराष्ट्र हरियाणा, उत्तर
अहंकार मत
अपने चुनाव हार
प्रदेश,
करिए,
जाते हैं, कितना
उत्तराखंड।
काम करिए, लोगों की बेहतरी के लिए काम करिए, अच्छे दिन
पैसा खर्च किया, भ्रष्टाचार किया।
ओके जवाब, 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 राजीव त्यागी का जवाब, राजीव त्यागी आंसर इट.
लाइए लोगों के।
राजीव जी।
देखिए, मैं अनिल बलूनी जी से बहुत पोलाइटली कहना चाहूंगा, मैं पोलाइटली कहना चाहूंगा, विनाश मूलम अहंकार से, इतने अहंकार में मत जाइए। पचपन साल आप भी सत्ता से बाहर रहे थे, अभी तो तीन साल हुए हैं, कुछ डिलीवर करिए। कांग्रेस पार्टी के पास विजन है, आपके पास डिवीजन है, तो आप डिवीजन करके सत्ता हथिया लेते हैं, लेकिन आप कुछ लोगों के लिए अच्छे दिन नहीं लाते हैं।
अरे जनाब, आपका विजन नहीं समझा मतलब जनता ने, मतलब ये विजन आप दिखा नहीं पाए 2017 के चुनाव में।
मैं तो कहूंगा अपने मैनिफेस्टो पे अमल करिए उत्तर प्रदेश में भी और देश में भी अमल करिए। पचपन साल तो हमारा विजन चला अमित जी।
हम कोई रा, राजशाही की तरह नहीं आए आप लोगों की तरह, हम तो बिल्कुल शुरुआत से किए और बहुत चुनाव हारे हैं, लेकिन आप सीखिए।
आपकी जब आ, आपकी जब जन्म हुआ था जब कांग्रेस की सरकार थी, जब आपका जन्म हुआ था या मेरा जन्म हुआ था तब कांग्रेस की सरकार थी।
मैंने कहा ना, हमने तो जीरो से शुरुआत की है, बहुत चुनाव हारे हैं rajiv tyagi, हमने हमने तो जीरो से शुरुआत की है।
मैं अनिल बलूनी जी का जब जन्म हुआ था तब भी कांग्रेस की सरकार थी। मैं कहना चाहूंगा अनिल जी, कुछ विजन पे काम करिए,
तो मान लिया जाए कांग्रेस इतिहास की पार्टी
नहीं
मैं
है,
डिवीजन पे काम मत
अमीश, मैं
तो कह ही
करिए।
एक बात
रहा हूं, अरे
जब हम सब लोगों के
कहना चाहता हूं अमीश।
हमने इतने
जन्म हुए तब
आप लोग डिवीजन
चुनाव हारे हैं,
कांग्रेस
पे काम करते
कभी
रही थी, मान
हैं
ऐसी उलझलुल बातें नहीं की है
लिया जाए कांग्रेस
और डिवीजन
भैया।
इतिहास की पार्टी है, ये बताना चाहते हैं आप इस, इस वक्तव्य से अपने, Congress is a party of Congress is,
आजकल चल पा रहा है, बाई चांस डिवीजन चल पा रहा है। अच्छा, पांच अचीवमेंट बताइए आप अनिल बलूनी जी, भारतीय जनता पार्टी सरकार के पांच अचीवमेंट बताइए।
क्या आप ये कहना चाहते हैं कांग्रेस इतिहास की पार्टी है, Congress is party of history, you want to say that?
ये जनादेश आपको अचीवमेंट नहीं लग रहा है क्या? उत्तर प्रदेश
कांग्रेस इतिहास रचती है और
लेकिन लेकिन
की, उत्तराखंड की जनता
इतिहास रचेगी, इतिहास
लेकिन लेकिन लेकिन
मूर्ख है क्या? क्या
बनाएगी।
अनिल बलूनी साहब, जनादेश बड़ा जरूर मिला है, जिम्मेदारी भी उतनी बड़ी होती है।
ये आप?
पहले तिहत्तर सांसद थे, अब 325 विधायक भी आपके हैं, तो पिछले दो साल के अंदर काम करना होगा। लेकिन दो अगर नहीं करा तो 2019 में यही कांग्रेस, यही सपा सामने भी खड़ी हो सकती है, इसमें भी बता फर्क समझिएगा। इसलिए जीत के भी मायने और हार के भी मायने, इसलिए ये बात कही जाती है।